नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं आलू के चिप्स। जैसा कि आप सभी को पता है, अभी नवरात्रे शुरू होने वाले हैं और इस टाइम पे आलू भी बहुत ही सस्ते रेट पे मार्केट में मिल जाते हैं। ये चिप्स आप एक बार बना के साल दो साल तक भी स्टोर कर सकते हैं। खाने में ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। जब भी आपको छोटी मोटी भूख लगी हो तो आप इनको फटाफट फ्राई करें और खा सकते हैं। तो रेसिपी शुरू करें उससे पहले अगर आप सभी ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर आपको ये वीडियो ज़रा सा भी अच्छा लगे तो लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूँगी कि कैसे आप ये मज़ेदार से आलू के चिप्स फटाफट से बना सकते हैं बिना किसी झंझट के। ना ये काले पड़ेंगे और ना हार्ड होंगे, बहुत ही ज़्यादा ये बढ़िया बनते हैं। तो आइए फिर रेसिपी शुरू कर लेते हैं। आलू के चिप्स बनाने के लिए सबसे ज़रूरी बात, जब भी आपको आलू के चिप्स बनाने हो, आप आलू थोड़े बड़े साइज़ के ही लें। इस टाइम बहुत अच्छे आलू हैं मार्केट में और चिप्स बनाने का ये बिल्कुल परफेक्ट टाइम है। इस तरह से बड़े बड़े आलू आपको आलू छांट के लेने हैं। हमने ये पाँच किलो आलू लिए हैं और अब इनको अच्छे से धो लिया है। अब हम इनको छीलेंगे और छील के हम इन्हें डायरेक्ट पानी में डालते जाएँगे। बहुत से लोगों की कंप्लेंट होती है कि हमारे आलू के चिप्स काले हो जाते हैं। वो इसी वजह से होता है क्योंकि आलू में बहुत ज़्यादा स्टार्च होता है। अगर आप इनको ऐसे ही छोड़ देंगे तो थोड़ी देर में ये काले पड़ने लग जाते हैं। तो आपको इनको छील के भी पानी में डालना है और जब आप इसके चिप्स काटेंगे तो भी पानी में ही काटने हैं। सभी आलू को हम इस तरह से छील छील के पानी में डालते जाएँगे। अगर आप बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में बना रहे हैं तो आप किसी की मदद भी ले सकते हैं। बहुत जल्दी बन जाते हैं ये। बस थोड़ा सा टाइम लगता है इनको छीलने में। और सारे आलू आप देखिए हमने बड़े बड़े साइज़ के लिए हैं ताकि हमारे एकदम बड़े बड़े मार्केट जैसे चिप्स बने। आलू हमने छील लिए हैं और छील के देखिए हम इन्हें पानी में अच्छे से धो लेंगे। अब बारी आती है चिप्स काटने की। तो इस तरह का चिप्स कटर बहुत आसानी से मार्केट में मिल जाता है। आप इसको एक बार लेके रख लें, सालों साल ये यूज होने वाली चीज़ होती है। और अब फटाफट से देखिए कितनी अच्छे इसके चिप्स कट रहे हैं। अगर आपके पास ये कटर नहीं है तो आप हाथ से भी पतले पतले स्लाइस कर सकते हैं। चाकू से भी ये बहुत आसानी से कट जाते हैं। बहुत केयरफुली आपको ये चिप्स काटने हैं क्योंकि इस मशीन से हाथ भी कटने का डर रहता है।
तो ये जो छोटे छोटे पीस बच जाते हैं, इनको हम सब्ज़ी में यूज़ कर लेंगे। क्योंकि अगर ज़्यादा अब इसको हम काटेंगे तो हाथ कट सकता है। और सारे चिप्स हमें इसी तरह से काटने हैं। देखिए कितने पतले चिप्स कट रहे हैं। ये देखिए, बहुत बढ़िया हमारे चिप्स कट रहे हैं। और काट के आप देख रहे हैं हम इनको डायरेक्ट पानी में ही डाल रहे हैं। अगर हमें थोड़ी देर के लिए भी इनको हमने खुला छोड़ दिया तो इनका कलर चेंज हो जाएगा और फिर हमारे चिप्स भी ब्लैक हो सकते हैं काले काले या फिर लाल हो सकते हैं। तो अगर आप बिल्कुल सफ़ेद मार्केट जैसे चिप्स चाहते हैं तो आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है, इनको खुला बिल्कुल नहीं रखना है, बिल्कुल आप इनको पानी में डिप करके रखें। सारे आलू हमें इसी तरह से काट लेने हैं। सारे चिप्स हमने काट के रख लिए हैं। चिप्स को काटने के बाद आपको इसको एक या दो बार पानी से और धोना है, जिससे कि इसका सारा स्टार्च अच्छे से निकल जाए और बिल्कुल मार्केट जैसे सफ़ेद आपके चिप्स बनके तैयार हों। चिप्स काला पड़ने का एक यही कारण होता है कि हम इन्हें खुले छोड़ देते हैं, पानी में अच्छे से वॉश नहीं करते। अब क्योंकि हम ये चिप्स व्रत में भी खाने वाले हैं, इसके लिए हमने ये व्रत का नमक लिया है। अब चाहें तो बिना नमक के भी इनको उबाल सकते हैं। इसके ऊपर से बाद में भी नमक या मसाला डाल के खाया जा सकता है। ये चिप्स हम दो जगह उबाल रहे हैं, इसलिए हमने दो जगह पानी चढ़ा दिया है और दोनों जगह हम एक एक चम्मच नमक डाल के अच्छे से इसको उबाल लेंगे। अगर आपके पास बड़ा बर्तन है तो आप एक जगह भी ये सारे चिप्स उबाल सकते हैं। और अब इस पानी को ढक के हमें उबाल आने तक गर्म करना है। हमने बड़े बड़े साइज़ के आलू लिए थे तो चिप्स भी हमारे एकदम बड़े बड़े ही कटे हैं। आलू का चिप्स सूखने के बाद सिकुड़ जाता है तो इसलिए आप कोशिश करें कि बड़ा आलू लें। खाने में इसमें कोई फ़र्क नहीं होता है, बस देखने में ये अच्छे लगते हैं। बिल्कुल मार्केट वाला लुक आता है।
पानी में उबाल आना शुरू हो गया है। आपको बिल्कुल उबलते हुए पानी में इन आलूओं को डालना है। ये पानी अच्छे से देखिए उबल गया। अब इसमें हम अपने ये चिप्स डालेंगे। जितने चिप्स एक बार में इस पानी में आ जाएं उतने डाल के आप उबाल सकते हैं। अब बात आती है कि हम चिप्स को कितनी देर के लिए उबालें ताकि हमारे परफेक्ट चिप्स बने। तो मैं आपको बता देती हूँ कि चिप्स डालने के बाद जैसे ही आपके पानी में दोबारा उबाल आ जाए, उसके बाद आपको सिर्फ या दो या तीन मिनट के लिए इसको और पकाना है। अभी मैं आपको बताऊंगी। जैसे जैसे ये चिप्स पकता है, उबलता है, इसका कलर भी चेंज हो जाता है, बिल्कुल ये ट्रांसपेरेंट हो जाता है। और एक मैं आपको और बताऊंगी अभी कि कैसे आपको पता लगेगा कि आपके आलू के चिप्स बिल्कुल परफेक्ट उबल चुके हैं। और इस तरह से आप बिल्कुल हल्के हाथ से चम्मच से इसको ऊपर नीचे ज़रूर करते रहें ताकि ये सारे इक्वली पकें। ऐसा नहीं हो कि नीचे से बहुत ज़्यादा ये उबल जाएं, पापड़ बन जाएं और ऊपर से कच्चे रह जाएं। तो आपको इस चीज़ का भी ध्यान रखना है, इसको बीच बीच में चलाते ज़रूर रहना है। देखिए अभी आपने ये चिप्स तोड़ के देखा, ये बिल्कुल ऐसे टूट गया, मतलब अभी हमारे चिप्स नहीं उबले हैं। एक बार अभी हम और देख लेते हैं। और अब ये देखिए बिल्कुल अच्छे से मोड़ा जा रहा है, ये टूटना नहीं रहा है। जैसे ही आपका आलू इस कंसिस्टेंसी में आ जाए कि जब इसको आप मोड़ें तो इसमें बीच में दरार ना आए, तो मतलब आपका चिप्स पक के तैयार हो गया है। उससे ज़्यादा आपको इसको बिल्कुल नहीं पकाना है। कलर भी आप देख सकते हैं आलू का चेंज हो गया है। उधर दूसरी तरफ भी हम चेक कर लेंगे, बीच बीच में हम इसको भी चलाते रहे हैं। इसको भी इस तरह से मोड़ के देखेंगे, ये देखिए ये वाले चिप्स भी हमारे पक गए हैं। एक चिप्स मैंने देखिए कच्चा रखा हुआ है, इसको जैसे ही हमने मोड़ा ये टूट गया। और ये वाला चिप्स देखिए हम कितना मोड़ रहे हैं, ये नहीं टूट रहा है। बस इतना ही पकने तक आपको आलू को उबालना है। एक बार उबाल आने के बाद दो से तीन मिनट में ये पक के तैयार हो जाते हैं। और अब हम इसको एक बड़ी छलनी में छान लेंगे।
मैं आपको बार बार इसको चेक करा रही हूँ, दिखा रही हूँ, ताकि आपके चिप्स भी एकदम परफेक्ट बने। ये देखिए, आप इसको अब किसी भी तरह से मोड़ सकते हैं, ये टूटेगा नहीं। ये देखिए, ये निशानी है कि हमारा जो चिप्स है एकदम बढ़िया तरीके से पक चुका है। अगर ये ज़्यादा पक गया तो भी ये टूट जाएगा, अगर ये कच्चा है तो भी ये टूटेगा। अगर आपका चिप्स बिल्कुल परफेक्ट जितना हमें चाहिए उतना पका है तो ये इसी तरह से आपको पता चल सकता है। और अब हम सारे चिप्स को गर्म पानी में से निकाल के एक छलनी में डाल लेंगे। अब बारी आती है चिप्स को सुखाने की। तो इस टाइम पे तो बहुत अच्छी धूप भी आती है। अगर आपके पास धूप की जगह है, छत है तो आप इसको उस पर भी डाल सकते हैं, नहीं तो पंखे के नीचे भी ये तीन चार घंटे में ही बहुत अच्छे से सूख जाते हैं। आप कोई भी बड़ी चादर या प्लास्टिक सीट आपके पास कुछ भी हो उसको बिछा के पंखे के नीचे इनको सुखा सकते हैं। और इस काम के लिए आप बच्चों की हेल्प ले सकते हैं, लेकिन ध्यान रखें ये बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होने चाहिए। बच्चों को इस तरह के काम करने में बहुत मज़ा आता है और बहुत ही आपका काम आसान भी हो जाता है, फटाफट भी हो जाता है। इस तरह से आप किसी भी बड़े कपड़े पे, चादर पे, आप सीट पे इनको एक एक करके फैला दें और पंखा चला दें। अगर आप छत पे सुखाना चाहते हैं तो आप इसको छत में भी सुखा सकते हैं। इस टाइम बहुत तेज़ धूप पड़ती है, एक दिन में ही आपकी ये चिप्स सूख के तैयार हो जाएँगी। पंखे के नीचे हमारे चिप्स चार से पाँच घंटे में ही बहुत ही बढ़िया से सूख गए थे। देखिए, ये चार घंटे बाद का मैं आपको दिखा रही हूँ। मैंने इनको ओवरनाइट पंखे के नीचे रखा है और एक भी हमारा चिप्स देखिए चिपका भी नहीं है चद्दर पे। अगले दिन के लिए हमने इसको थोड़ी देर के लिए धूप में रख दिया था, दो से तीन घंटे के लिए, क्योंकि हम इन्हें लंबे टाइम तक स्टोर करने वाले हैं, क्योंकि हमने खूब सारी क्वांटिटी में चिप्स बनाए हैं। तो धूप दिखाना बहुत ही ज़रूरी है। और अब आप इनका क्रंच सुन सकते हैं कि कितने बढ़िया तरीके से ये सूख गए हैं। तो ये बिल्कुल परफेक्ट टाइम है आलू के चिप्स बनाने का। नवरात्रे भी आने वाले हैं, आलू भी बहुत सस्ते मार्केट में मिल जाते हैं। आप ज़रूर ये वाली रेसिपी ट्राई करें। चिप्स का कलर आप देखिए कितना बढ़िया है, कहीं से ब्लैक नहीं हुआ।
बिल्कुल वाइट हमारे ये चिप्स हैं। अब थोड़े से चिप्स मैं आपको फ्राई करके दिखा देती हूँ। आप ये चिप्स किसी भी एयर टाइट डब्बे में या पॉलीथीन में बाँध के रख लें। साल, दो साल जितने मर्ज़ी चाहें आप इनको रख सकते हैं। वैसे तो ये बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद होते हैं। एकदम बढ़िया तरीके से चिप्स हमारे सूख गए हैं। अब बारी आती है इनको फ्राई करने की। तो फ्राई करने के लिए भी मैं आपके साथ एक टिप्स यहाँ पे शेयर करूँगी, क्योंकि ये चिप्स बहुत ज़्यादा पतले होते हैं। तो अगर आप इनको बहुत लंबे टाइम तक तेल में रखेंगे तो ये पीले भी हो जाते हैं या फिर जल भी सकते हैं। इसलिए आप इनको तुरंत डालें और तुरंत निकाल लें। ये देखिए, को सीखने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है, झटपट से ये सीख जाते हैं। जैसे ये तेल के अंदर गए, इनका साइज़ भी देखिए डबल से ज़्यादा हो गया। तेल बहुत ज़्यादा धुआंधार गर्म भी नहीं लेना है और कम गर्म भी नहीं होना चाहिए। तो है ना, बहुत ही आसान आलू के चिप्स बनाने की रेसिपी। मार्केट से थोड़े से चिप्स कितने महंगे मिलते हैं, लेकिन घर पे देखिए हमने पचास रुपए के आलू लेके कितने सारे चिप्स बना लिए। इसी तरह से आप जितने मर्ज़ी चाहें चिप्स फ्राई कर सकते हैं। तेल के अंदर जाते ही ये चिप्स देखिए सिक जाते हैं, तो आप इनको तुरंत डालें और तुरंत निकाल लें। ये चिप्स हमने फ्राई कर लिए हैं चाय के साथ या फिर ऐसे भी ये खाने में बहुत ही अच्छे लगते हैं। और देखिए कितना बढ़िया है हमारे ये चिप्स सिके हुए हैं। ऊपर से आप इस पर थोड़ा सा नमक, थोड़ी सी लाल मिर्च या काली मिर्च जैसा आप चाहें डाल के खा सकते हैं। आज के लिए सिर्फ इतना ही। बहुत जल्द मिलूँगी मैं आप सभी से एक और नई मज़ेदार सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय। खुश रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें और नई नई आसान रेसिपी के लिए फूड स्कूल चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।